Hello guys, I am Nikki और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel IQ students point. Guys, जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे YouTube channel IQ students point पर इस टाइम आपके ईयर के हिसाब से, आपके कोर्स के अकॉर्डिंग आपको क्लासेस प्रोवाइड की जा रही हैं। तो अभी जो हाल फ़िलहाल में हमारे उस पर क्लासेस चल रही हैं, हमने बीए प्रोग्राम की क्लासेस कंप्लीट कर दी हैं और साथ में सेकेंड ईयर की बीए प्रोग्राम की क्लासेस और सेकेंड ईयर की ही पॉलिटिकल ऑनर्स की क्लासेस भी स्टार्ट हैं, फ़र्स्ट ईयर की पॉलिटिकल ऑनर्स की क्लासेस स्टार्ट हैं, साथ में एजुकेशन की जो थर्ड सेमेस्टर के सेकेंड ईयर के बच्चे हैं उनकी क्लासेस भी स्टार्ट है, बीकॉम की हम करवा चुके हैं। तो ऐसे करके आपको कोर्स के अकॉर्डिंग आपको सारे क्लासेस प्रोवाइड की जा रही हैं। लेकिन उन क्लास को अटेंड करने से पहले आप लोगों के लिए syllubus जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि उस क्लास में आपको पढ़ाया क्या जा रहा है। जब तक आपको syllubus नहीं पता होगा, टॉपिक नहीं पता होगा, सब टाइटल नहीं पता होगा, आप कैसे पता करोगे कि क्लास में पढ़ाया क्या जा रहा है। ठीक है, तो आज की जो हमारी video है वो क्लास पे बेस्ड नहीं है, हम इसमें syllubus डिस्कस करेंगे। पॉलिटिकल ऑनर्स के जो स्टूडेंट्स हैं बीए पॉलिटिकल ऑनर्स के, उनका syllubus हम सबसे पहले देखते हैं कि उनके पास सब्जेक्ट्स क्या-क्या हैं। देखिए, आप लोगों को कोर कोर्स दिए जाते हैं जो मेन कोर कहलाते हैं। आपको 1st semester में दो मेन कोर दिए गए हैं, अंडरस्टैंडिंग पॉलिटिकल थ्योरी और constitutional government and democracy in India. ठीक है, इसके साथ साथ मैं आपको बता दूँ कि constitutional government and democracy in India की क्लासेस हमने स्टार्ट कर रखी है और इसकी फर्स्ट यूनिट कंप्लीट भी हो चुकी है। तो उसके साथ साथ आपको ये दोनों सब्जेक्ट जो हैं कंपलसरी दिए गए हैं। अब बात आती है एबिलिटी इन्हेंसमेंट कंपलसरी कोर्स की, जिसे AECC बोलते हैं। इसमें पॉलिटिकल ऑनर्स के स्टूडेंट को एनवायरमेंटल साइंस EVS कंपलसरी दी गई है। उसके बाद आता है जेनरिक इलेक्टिव का सब्जेक्ट। जेनरिक इलेक्टिव सब्जेक्ट में चार सब्जेक्ट्स आपको दिए गए हैं, इंग्लिश, हिस्ट्री, हिंदी और तमिल। ठीक है, बहुत सारे बच्चों ने इंग्लिश ली है, कुछ ने हिस्ट्री ली है, हिंदी ली है, तो ऐसे ही तमिल भी ली है। ठीक है, उसके साथ साथ अब आप लोगों को इसका syllubus भी पता होना चाहिए। बहुत सारे स्टूडेंट्स से ऑनलाइन syllubus डाउनलोड नहीं हो पा रहा है और क-, वहाँ से SOL की तरफ से आप लोगों को syllubus प्रोवाइड भी नहीं किया गया है। तो आज की क्लास है में हम आपको, अ, जो जेनरिक इलेक्टिव का सब्जेक्ट है हिंदी, उसका syllubus डिस्कस करेंगे। ठीक है, उससे पहले अंडरस्टैंडिंग पॉलिटिकल थ्योरी और constitutional government and democracy in India, दोनों मेन कोर के सब्जेक्ट्स का syllubus मैंने आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों में बता रखा है। अगर आपने वो video अटेंड नहीं की है तो आपको उसका Link डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से उसको देख लीजिए और अपना syllubus लिख लीजिए। ठीक है, तो आज की क्लास में हम जेनरिक इलेक्टिव का जो सब्जेक्ट है पॉलिटिकल ऑनर्स का, उसमें Hindi Cenima और उसका Adhyayan, इसके syllubus पर डिस्कशन करेंगे कि इसमें आप लोगों को पढ़ना क्या है और इसके बेस्ट राइटर्स हैं कौन-कौन से। ठीक है, सो लेट्स स्टार्ट।
सबसे पहली यूनिट है इकाई एक, सिनेमा सामान्य परिचय। इसमें सिनेमा का सामान्य नॉर्मल परिचय आपको जो है इंट्रोडक्शन वो पढ़ाया जाएगा। जनमाध्यम के रूप में सिनेमा, सिनेमा का हिस्टोरिकल एक तरीके से पर्सपेक्टिव वगैरह, भारतीय पर्सपेक्टिव, एक इंडियन पर्सपेक्टिव क्या रहा है सिनेमा को लेकर, सिनेमा की भाषा, उसके प्रकार, इसमें जो धार्मिक, ऐतिहासिक, राजनीतिक, ये सारे जो कोटियाँ आई थी, इन सब चीज़ों को आपको फर्स्ट यूनिट में पढ़ने को मिलेगा। ठीक है, सेकेंड यूनिट है इकाई सेकेंड, सिनेमा अध्ययन। इसको फोर टॉपिक्स में डिवाइड किया गया है। सिनेमा अध्ययन की दृष्टियाँ, सिनेमा का जो ट्रीटमेंट है हाइपर रियल है। थर्ड है सिनेमा, जो सिनेमा है पूरी उसके कि उसमें दर्शकों की विधियों की क्या कोटियाँ रही हैं, जनता की मांग में उसकी पसंद नापसंद, सिनेमा का राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय, इंटरनेशनल और नेशनल जो उसकी मार्केट रही है सिनेमा की, वो सब आपको सेकेंड यूनिट में पढ़ने को मिलेगी। ठीक है, थर्ड यूनिट है इकाई तीन, इसमें सिनेमा की जो टेक्निकल एक तरीके से सिनेमा जो है उसके बारे में इसको पढ़ाया जाएगा। इसको भी फोर यूनिट्स में डिवाइड किया गया है। पटकथा, संवाद, संगीत, नृत्य, डांस वगैरह, ये साउंड है, लाइट्स हैं, कैमरा, ये सब चीज़ें बहुत बार आप लोगों ने फिल्म में भी इनफैक्ट बहुत सारे स्टूडेंट्स या लोग भी ऐसी मजाक में शूटिंग करते वक्त भी बोल बोल देते हैं कि लाइट्स, कैमरा, एक्शन। तो ये चीज़ें मजाक में नहीं बोली जाती हैं, इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा रोल होता है एक शूटिंग के टाइम पे, एक फ़िल्म की, डॉक्यूमेंट्री की, किसी भी चीज़ की, तब ही इन चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसलिए इन चीज़ों को आपको थर्ड यूनिट में अलग-अलग अच्छे से पढ़ाया जाएगा कि इसमें क्या-क्या आपको बताया गया है। निर्देशक, निर्देशन, कुछ चुनिंदा फिल्मों के बारे में आपको इसमें पढ़ाया जाएगा। सिनेमा और सेंसर बोर्ड है, सिनेमा का अधिनियम कैसे हुआ, वो सब आपको थर्ड यूनिट में बहुत अच्छे से जानने को मिलेगा। ओके, उसके बाद आती है फोर्थ यूनिट। फोर्थ यूनिट है सिनेमा अध्ययन की दिशाएँ। इसको भी फोर टॉपिक्स में डिवाइड किया गया है। सिनेमा समीक्षा की विधि पहलू, इसमें फर्स्ट टॉपिक ये है। सेकंड टॉपिक में आपको फिल्में पढ़ाई जाएंगी। ये आपको यहाँ पर ये सारी फिल्में दे रखी हैं, ठीक है। अछूत कन्या है, मदर इंडिया, काबुलीवाला, शोले, ये सारी, ये Gulabi gang, Piku, Madhumati, my name is Khan, ठीक है। इनमें बहुत सारी फिल्में तो आप स्टूडेंट्स ने देख रखी होंगी, तो पढ़ने का सवाल ही पैदा नहीं होता, बल्कि आप तो पढ़ने से ज़्यादा अच्छा खुद ही लिख कर आ जाओगे कि यार हमने तो ये भी देखा था, ये भी देखा था, ठीक है। तो उसका मतलब एक तरीके से फिल्में देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी माना जाता है, क्योंकि इसको एक सब्जेक्ट के तौर पर पढ़ाया जाने लगा है। तो इसमें आप लोगों को इतनी सारी फिल्म्स इसलिए दी गई हैं क्योंकि आपको ऑप्शनल में आएंगी लिखने को कि इस वाली फिल्म के बारे में लिखो, कि इस वाली फिल्म में क्या आपको सबसे ज़्यादा मोटिवेशनल लगा, क्या लग, क्या नहीं लगा, इसमें क्या मैसेज दिया गया। तो फिल्म को ऐसे याद रखना कि उसमें पता लगे आपको कि इसमें मोटिवेशनल चीज़ क्या है, एक मैसेज क्या मिला है, या ये हम फिल्म जो है एक सबको एक क्या मतलब एक तरीके से बताती है कि उसने क्या बताया है। क्योंकि बहुत बहुत कम ऐसी फिल्म होती हैं जिनका कोई अता पता नहीं होता कि ये बनी क्यों थी, लेकिन सभी फिल्में जो होती हैं वो या तो मैसेज दे के जाती हैं या कोई एक मोटिवेशनल चीज़ बता के जाती है कि हाँ ऐसा होना चाहिए और होना चाहिए भी था।
ठीक है, इसकी थर्ड टॉपिक जो है इसमें टेक्निक्स हैं, कहानियाँ हैं, आइटम सॉन्ग है और सॉन्ग्स हैं, इन सब के बारे में आपको पढ़ाया जाएगा। <clears throat> और सिनेमा की जो भाषा का समाजशास्त्र है आपको उसके बारे में इसको बहुत अच्छे से इस फोर्थ यूनिट में पढ़ाया जाएगा। ठीक है, तो आपका सिनेमा का जो अध्ययन वाला ये टॉपिक है, वो सब्जेक्ट है, इसमें आप लोगों को फोर्थ चार यूनिट दी गई है। अब इसके हम रेफरेंस देखते हैं। देखिए रेफरेंस तो मैं आपको बता रही हूँ, लेकिन आप लोग फ़र्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं, अभी अभी ट्वेल्थ से उठकर आए हैं, तो मैं आप लोगों को बता दूँ कि कॉलेज में कभी भी एक बुक नहीं चलती है। कम से कम पढ़ने के लिए दस बुक सामने रखनी पड़ती हैं, तब जाके आपके Notes कंप्लीट होते हैं, क्योंकि कभी भी एक टॉपिक मतलब सारे टॉपिक एक बुक में नहीं मिल पाते हैं। चार टॉपिक हैं तो उसके अंदर के जो सब टाइटल्स हैं वो भी अलग अलग बुक में मिलते हैं, एक बुक में नहीं मिल पाते हैं। मैंने फिर भी कोशिश की है कि आप लोगों को वो राइटर्स बताए हैं जिसमें आपका मैक्सिमम syllabus आपको प्रोवाइड किया गया है। ठीक है, तो सबसे पहला रेफरेंस है डॉक्टर रामा। बुक की पिक्चर मैंने लगा दी है, Hindi Cenima Aur Uska Adhyayan के नाम से इनकी बुक है। ठीक है, ये बुक आपको अवेलेबल हो जाएगी ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी। ऑनलाइन अभी थोड़ी सी दिक्कत चल रही है क्योंकि स्टॉक जो है वो ख़त्म हो चुका है। आप ऑफलाइन कोशिश किए कि इसको परचेज़ कर लो। उसके बाद आता है T M Ramachandra, seventy years of Indian cinema. सत्तर वर्ष का जो भारतीय सिनेमा है ये इस नाम से बुक है। ये इंग्लिश में नाम लिखा हुआ है, आप लोग कंफ्यूज नहीं होइएगा क्योंकि हिंदी जो है वो लैंग्वेज पेपर है और वो हिंदी में ही होगा। भले से आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हो या पंजाबी मीडियम के हो या हिंदी मीडियम के हो, आपको ये पेपर हिंदी में ही देना पड़ेगा क्योंकि ये एक लैंग्वेज पेपर है और लैंग्वेज हमेशा उसी लैंग्वेज में दी जाती है जो लिखी जाती है। ठीक है, तो इनकी जो बुक है वो seventy year of Indian cinema ये हिंदी में ही मिलेगी और ये यही आप देख कर लीजिएगा। मैंने इनकी फ़ोटो इसलिए ही लगाई है कि नाइनटीन थर्टीन से नाइनटीन एटी थ्री वाली ये वाली बुक ही लीजिएगा। इसमें जो पहले के टॉपिक्स हैं आपको वो मिल जाएंगे टी एम रामचंद्र की बुक में। ठीक है, और है डॉक्टर अनिरुद्ध कुमार और डॉक्टर अनुज कुमार, Hindi Cenima Aur Uska Adhyayan के नाम से ये बुक है। ठीक है, इनकी ये बुक भी बहुत अच्छी है, इसमें फिल्म्स को काफ़ी अच्छे से लिख रखा है, डिटेल्स में भी लिख रखा है, एक तरीके से अलग-अलग करके बता रखा है कि किस में क्या दिया गया है क्या नहीं दिया गया है। सो आपको मैंने Hindi Cenima Aur Uska Adhyayan पॉलिटिकल ऑनर्स के स्टूडेंट को जो जेनरिक इलेक्टिव में दिया गया है उसका सब्जेक्ट का syllabus बहुत अच्छे से समझा दिया है। आपको फिर भी कुछ समझ में नहीं आया हो, क्वेश्चन हो, डाउट हो या सजेशन हो, तो आप हमसे कमेंट बॉक्स या टेलीग्राम चैनल में पूछ सकते हैं। So thanks for the watching and best of luck all.